Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम राष्ट्रीय आंदोलन से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण घटनाओं के बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे। तो स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में and be updated with GK knowledge. For that subscribe the channel and press on the bell icon and never miss any video of PHARMAROCKS. तो जो महत्वपूर्ण घटनाएं है उसकी पूरी टाइमलाइन हम देखते हैं। तो सबसे पहले 1904, तो उस वक्त भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम जो है वो पारित हुआ। सो 1904 के अंदर भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम जो पारित हुआ था, तो ये सबसे पहले ये साल आपको याद रखनी है 1904। नेक्स्ट है 1905 कि 1905 के अंदर बंगाल का विभाजन हुआ। तो एमसीक्यू के लिए ये पॉइंट जो है वो काफ़ी आईएमपी है कि जो बंगाल का विभाजन कौन से साल में हुआ था, तो 1905 के अंदर बंगाल का विभाजन हुआ था। उसके अलावा 1906 के अंदर मुस्लिम लीग की स्थापना हुई। तो ये भी क्वेश्चंस बहुत बार अलग-अलग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछा गया है जीके एंड जनरल स्टडी के अंदर कि मुस्लिम लीग की स्थापना कौन से साल में हुई थी, तो उसका सही जवाब है 1906 के अंदर। फिर है सूरत अधिवेशन एंड कांग्रेस में फूट, कि जो हमारे राष्ट्रीय आंदोलन चल रहे थे उस वक्त की जो ये घटना है तो वो हुई थी इन 1907 के अंदर कि सूरत अधिवेशन एंड कांग्रेस में जो फूट हुई वो 1907 में हुई थी। उसके बाद 1909 के अंदर मार्ले मिंटो सुधार आया। मार्ले मिंटो सुधार, तो ये बहुत मोस्ट आईएमपी है। मार्ले मिंटो सुधार कई बार एग्जाम्स के अंदर पूछा गया है, तो उसका आंसर है 1909। उसके बाद 1911 के अंदर ब्रिटिश सम्राट का दिल्ली दरबार, ब्रिटिश सम्राट का दिल्ली दरबार जो शुरू हुआ वो 1911 के अंदर की 1911 के अंदर। फिर 1916 के अंदर होम रूल लीग का निर्माण हुआ। ये भी आपने जब इतिहास हिस्ट्री पढ़ी होगी उस वक्त भी यह आता था जो होम रूल लीग का क्वेश्चन, और उसका जो निर्माण हुआ 1916 के अंदर।
फिर सेम साल 1916 के अंदर जो लखनऊ पैक्ट कहा जाता था कि मुस्लिम लीग एंड कांग्रेस का जो समझौता हुआ, मुस्लिम लीग एंड कांग्रेस समझौता कि जिसको कहा जाता था लखनऊ पैक्ट, तो वो था 1916 के अंदर। तो ये भी एक काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि मुस्लिम लीग और कांग्रेस समझौता कौन से साल में हुआ था, तो 1916 में अंदर, अथवा तो 1916 दिखा हो और जब मैचिंग वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं उस वक्त भी ये इम्पोर्टेंट है, एज वेल एज जब साल लिखी हो और उसके रिलेटेड कौन सा उस वक्त जो है वो घटना हुई थी, तो उसमें भी ये आपको याद रखना है। फिर 1917 महात्मा गांधी द्वारा चंपारण में आंदोलन, कि जो चंपारण में जो आंदोलन शुरू हुआ महात्मा गांधी जी द्वारा, तो वो थी 1916 के साल। उसके बाद 1919 रॉलेट अधिनियम, very very most IMP, because ये जो अधिनियम से अलग-अलग वो कई बार एग्जाम्स के अंदर पूछे गए हैं, तो जो रोलेट अधिनियम वो आया 1919 के अंदर। फिर सेम साल 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड जो हुआ था, तो वो भी सेम साल के अंदर 1919 के अंदर। ये भी काफ़ी आईएमपी क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग हत्याकांड 1919। 1919 में एक और मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार आया सेम साल 1919 के अंदर। उसके बाद 1920 खिलाफत आंदोलन, वेरी वेरी आईएमपी क्वेश्चन, 1920 की जो खिलाफत आंदोलन शुरू हुआ 1920 के अंदर, तो ये अच्छे से याद रखना है खिलाफत आंदोलन। जरूर से इसके जो है वो आप नोट्स बनाएं तो उससे काफ़ी फ़ायदा होगा। रेगुलर उसके नोट्स बनाइए एंड साथ में करते रहिए उसका रेगुलरली रिवीजन। तो ये आपके लिए है काफ़ी इम्पोर्टेंट कि 1920 में ही असहयोग आंदोलन भी शुरू हुआ, कि जो असहयोग आंदोलन कहा जाता है वो भी 1920 के अंदर ही शुरू हुआ था। उसके बाद चौरी चौरा कांड वो, अ, हुआ 1922 के अंदर। उसके बाद है 1927 की जो साइमन कमीशन की नियुक्ति हुई, कि भारत के अंदर साइमन कमीशन की जो नियुक्ति हुई वो हुई 1927 के अंदर।
फिर 1928 के अंदर साइमन कमीशन का आगमन हुआ। उसके ठीक एक साल बाद के 1927 के अंदर उसकी नियुक्ति हुई 1927 और उसके एक साल बाद 28 के अंदर उनका भारत के अंदर आगमन हुआ। 1929 की भगत सिंह द्वारा, शहीद श्री भगत सिंह द्वारा केंद्रीय असेंबली में जो बम विस्फोट किया गया तो वो थी उसके ठीक एक साल बाद 1927 के अंदर की जब साइमन कमीशन 1927 में नियुक्त हुआ, फिर वो 28 में भारत में आगमन हुआ और उसके बाद शहीद श्री भगत सिंह द्वारा केंद्रीय असेंबली में बम विस्फोट किया गया। उसके बाद 1929 के अंदर ही कांग्रेस द्वारा पूर्ण स्वतंत्रता की मांग की गई। पूर्ण स्वतंत्रता की मांग जो की गई कांग्रेस द्वारा इन 1929। सो ये जो कुछ घटनाएँ हैं वो कह सकते कि आज से 100 साल पहले की है कि अभी 2020 चल रहा है एंड ये है 1920 की कुछ घटनाएँ। 1920 तो करीब 100 से 90 साल पहले की ये सब घटनाएँ के बारे में हम अभी स्टडी कर रहे हैं। फिर 1930 के अंदर सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है वो शुरू हुआ। 1930 के अंदर प्रथम गोलमेज सम्मेलन, ये क्वेश्चन काफ़ी आईएमपी है। गोलमेज सम्मेलन बहुत बार पूछा गया है 1930 के अंदर। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 1931 प्रथम हुआ 30 के अंदर और सेकंड हुआ उसके एक साल बाद 31 के अंदर। फिर तृतीय एक और साल बाद मतलब कि 32 के अंदर। तृतीय गोलमेज सम्मेलन 1932 सांप्रदायिक निर्वाचक प्रणाली की घोषणा की गई 1932 के अंदर। फिर 1932 पूना पैक्ट, ये क्वेश्चंस भी वेरी वेरी मोस्ट आईएमपी है आपके लिए। पूना पैक्ट कौन से साल में जो था तो वो है 1932। फिर भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ? भारत छोड़ो आंदोलन तो 1942 के अंदर भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत की गई। तो बहुत सारे ऐसे आंदोलन हुए। तो अब है नेक्स्ट 1942 के अंदर की जो साइमन कमीशन के बाद क्रिप्स मिशन का जो आगमन हुआ वो 1942 के अंदर। फिर 1943 के अंदर आज़ाद हिंद फौज की स्थापना हुई। तो ये क्वेश्चंस भी मोस्ट आईएमपी है, बहुत बार पूछा गया है कि आज़ाद हिंद फौज की स्थापना कौन से साल में हुई थी, तो 1943 के अंदर। फिर कैबिनेट मिशन का आगमन कब हुआ? कैबिनेट मिशन का आगमन तो वो होता है 1946 में। सेम साल भारतीय संविधान सभा का निर्वाचन हुआ 1946 के अंदर, आज़ादी के ठीक एक साल पहले। फिर 1946 के अंदर ही अंतरिम सरकार की स्थापना हुई। 1947 भारत के विभाजन की माउंटबेटन की योजना की गई 1947 के अंदर, और 1947 के अंदर भारतीय स्वतंत्रता प्राप्ति। तो जो हमारे अलग-अलग जो आंदोलन हुए तो उसके बारे में ये वीडियो लेक्चर था, बहुत ही इम्पोर्टेंट। जितने भी ये पूरी टाइमलाइन है जो हमने देखी वो पूरी टाइमलाइन बहुत ही आईएमपी है कि जब हमने शुरुआत की स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जितने भी टॉपिक थे वो बहुत ही आईएमपी। तो रेगुलरली उसका आप रिवीजन करिए and also make your own handy notes. जितने अपने खुद के हैंडी नोट्स बनाओगे, रेगुलर रिवीजन करोगे, तो उससे ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको अच्छे से याद रह जाएंगे। So thank you friends for watching. Subscribe this channel PHARMAROCKS the way of success. Like, share and subscribe our channel. Press on the bell icon to get notification regarding each and every video. Also join us on a WhatsApp on 9426180836. You can also contact to Mr. AMAR RAVAL sir on 9016312020. So good luck and all the best.